नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Success Mantra में। और आज बहुत ही important क्वेश्चन लेकर आए हैं हम आपके लिए, जो अधिकांश परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। और ये सारे क्वेश्चंस, ये 51 क्वेश्चन हैं जो मोस्टली exam में पूछे गए हैं और बार-बार रिपीट किए गए हैं। इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आप देखते रहिएगा, आपका वीडियो पूरा शुरू से लेकर के अंत तक पूरा वीडियो देखिएगा। और इसमें चार विकल्प दिए हुए हैं, चार में एक सही है, जिन्हें आप देखिएगा कि आपको कितने क्वेश्चंस बनते हैं और जो आपको आते हैं तो आपका रिवीजन हो जाएगा, और जो क्वेश्चंस आपसे नहीं बनते हैं तो वो आपको याद हो जाएँगे। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चंस क्या है। पहला क्वेश्चन है एल ए एन, लैन का पूरा नाम क्या है? लैन का पूरा नाम है, लैन का पूरा नाम है लोकल एरिया नेटवर्क। लैन का पूरा नाम है लोकल एरिया नेटवर्क। लैन का पूरा नाम है लोकल एरिया नेटवर्क। देखिए ये लोकल एरिया नेटवर्क इसका नाम है। अब नेक्स्ट देखिए, ईमेल का विस्तृत रूप क्या है? इसके चार ऑप्शंस हैं, जिसमें एक ऑप्शन सही है, तो इसका राइट आंसर है electronic mail. Next is binary choice, binary choice में कितने विकल्प होते हैं? तो बाइनरी चॉइस में दो विकल्प होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से एक इनपुट डिवाइस है। निम्न में से एक इनपुट डिवाइस है, तो आप देख सकते हैं स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है और प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, मॉनिटर आउटपुट डिवाइस है, लेकिन कीबोर्ड, कीबोर्ड इनपुट डिवाइस है। निम्नलिखित में से कौन सी एक बाइनरी संख्या नहीं है? तो आप सभी जानते हैं कि बाइनरी नंबर जो होते हैं ज़ीरो से वन की फॉर्म में होते हैं। तो इसका आंसर देखिए, सभी में जितने भी, अ, क्वेश्चंस के विकल्प दिए हुए हैं इसमें सभी में zero one zero one zero one दिया हुआ है, लेकिन जो थर्ड नंबर का ऑब्जेक्टिव है, विकल्प है, इसमें दो तीन तीन दिया हुआ है। तो हमारा जो आंसर होता है यही सही होता है, क्योंकि क्वेश्चन पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी एक बाइनरी संख्या नहीं है, नहीं पूछा गया है, ये देख सकते हैं इसमें नहीं पूछा गया है, नहीं में two three three triple one ये नहीं है। विंडोज़ सेवन में विंडोज़ सेवन को शट डाउन करने के लिए कीबोर्ड पर कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ हमारा आंसर दिया हुआ है, इसका आंसर सही होता है alt plus F four, F four का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, एप्लीकेशन विंडोज़ में टाइटल बार के ठीक नीचे कौन सा बार होता है? टाइटल बार, टाइटल बार के ठीक नीचे कौन सा बार होता है? तो इसका ऑप्शन सही होता है ए, मेन्यू बार होता है।
अगला क्वेश्चन है, एस एम पी एस सेम्स का पूरा नाम क्या है? तो सेम्स का पूरा नाम है स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। इसका ऑप्शन सही होता है बी। एस एम पी एस का पूरा नाम क्या है? एस एम पी एस का पूरा नाम है स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। अगला क्वेश्चन है, bank में चेक रीड करने के लिए निम्न में से कौन सी विधि का प्रयोग होता है? तो bank में चेक रीड करने के लिए कौन सी एम आई सी आर विधि का प्रयोग होता है। bank में जो चेक रीड करते हैं, चेक को रीड करने के लिए, चेक को रीड करने के लिए कौन सी विधि का प्रयोग होता है? एम आई सी आर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सबसे तेज और सबसे बड़ा और सबसे अधिक महँगा computer है? तो सबसे महँगा, सबसे बड़ा और सबसे तेज computer है, सॉरी ये गलत हो गया, तो इसका सबसे तेज computer है सुपर computer. सबसे तेज इसका सुपर computer है। सर्वाधिक तेज गति वाला प्रिंटर कौन सा है? तो सर्वाधिक तेज गति वाला प्रिंटर है लेजर प्रिंटर। माउस की क्रिया क्या है? माउस की क्रिया क्या होती है? Single click, double click, drag, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर सही होता है उपरोक्त सभी। किसी विशिष्ट कार्य को करने के लिए कौन सी की दूसरी की के साथ प्रयुक्त की जाती है? तो इसका आंसर सही होता है सी, कंट्रोल। थोड़ा सा स्पीड में चलते हैं ताकि आपके फिफ्टीन क्वेश्चंस, फिफ्टी वन क्वेश्चंस जल्दी से हो जाएं। और जहां आप लोगों को लगे कि ये वीडियो जल्दी हो रहा है तो आप दोबारा उसको रिपीट करके देख सकते हैं या पॉज करके भी उसको आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, ग्राफिक इमेज को computer में किसकी सहायता से इनपुट करते हैं? तो ग्राफिक इमेज को computer में स्कैनर की सहायता से उसको इनपुट करते हैं। आपने देखा होगा जब हमें computer को में कोई चीज़ डालनी होती है, उसको इमेज को computer में लगाना होता है, इनपुट करना होता है, तो हम स्कैन करके स्कैन करके उसमें डालते हैं। अगला क्वेश्चन है, computer की आवाज़ को सुनने या रिकॉर्ड करने के लिए किस कार्ड का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए साउंड कार्ड का प्रयोग किया जाता है। ये तो आप सभी जानते होंगे कि साउंड से आवाज़ को सुनते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, तो इसका आंसर होता है साउंड। अगला क्वेश्चन है, computer का बुद्धिमत्ता स्तर क्या होता है? तो computer का बुद्धिमत्ता स्तर जीरो होता है, क्योंकि computer का अपना कोई आईक्यू लेवल नहीं होता है। computer में वही चीज़ें चलती हैं जो मानव के निर्मित मानव द्वारा निर्मित की गई हैं या हम हम लोगों के द्वारा जो चीज़ें सेव की जाती हैं वही computer में सेव होती हैं। और computer का अपना कोई भी आईक्यू लेवल नहीं होता है, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंटर निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो प्रिंटर निम्नलिखित में से संबंधित है, आउटपुट डिवाइस है ये प्रिंटर। computer में डिस्क कहाँ रखी जाती है? computer में डिस्क रखी जाती है डिस्क ड्राइव में। computer में डिस्क रखी जाती है डिस्क ड्राइव में। निम्न में से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है? तो जो सिस्टम हमारा सॉफ्टवेयर है वो है विंडोज़ सेवन। विंडोज़ सेवन में एफ फाइव का क्या कार्य है? विंडोज़ सेवन में एफ फाइव का कार्य होता है रिफ्रेश करना। एक computer को ऑन करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? जब computer को ऑन करते हैं तो ये क्या कहलाती है? ये बूटिंग कहलाती है। किसी भी computer को, computer को ऑन करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? बूटिंग कहलाती है। निम्नलिखित में से कौन सी एक computer की भाषा नहीं है? तो computer की भाषा विंडोज़ 98 नहीं है, बाकी पास्कल, फोर्ट्रॉन, सी प्लस प्लस ये सभी computer की लैंग्वेजेस हैं। लैन प्रयुक्त होता है, लैन अभी ऊपर बताया था पहले भी फर्स्ट नंबर के क्वेश्चन में आपको बताया गया था, इसका फुल नाम क्या होता है, full form local area network होता है लैन का। और इसका ये प्रयुक्त होता है, किस लिए प्रयुक्त होता है? ये प्रयुक्त होता है स्थानीय क्षेत्र के नेटवर्क के लिए प्रयुक्त होता है। अगला क्वेश्चन है, computer का सबसे मूलभूत कौन सा प्रोग्राम होता है? computer का सबसे मूलभूत प्रोग्राम होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। computer का नियंत्रण भाग कौन सा होता है? computer का नियंत्रण भाग सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो C P U, C P U का फुल फॉर्म होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। निम्नलिखित में से कौन सी computer की भाषा नहीं है? तो computer की भाषा सुमात्रा नहीं है, बाकी बेसिक, जावा, फोर्ट्रॉन ये सभी computer की भाषाएँ हैं। computer की किस मेमोरी को रैम से अक्सर प्रयोग की जाने वाली सूचना को संग्रह करने में प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर सही होता है कैश मेमोरी। Cache memory. COBOL क्या है? कोबोल चार ऑप्शन दिए गए हैं, देखिए कोबोल क्या है। कोबोल है computer की भाषा, कोबोल computer की भाषा है। computer में उपयोग में आने वाली आईसी चिप, जो आईसी चिप होती है, आईसी चिप किससे बनी होती है? ये बनी होती है सिलिकॉन से बनी होती है।
वह युक्ति जिसके द्वारा आंकड़ों को टेलीफोन के माध्यम से बाइनरी सिग्नल्स, सिग्नलों की सहायता से भेजा जाता है, वह क्या कहलाता है? वह कहलाता है मोडेम। बीच में मोडेम लगा होता है। जब कोई भी आंकड़े होते हैं तो टेलीफोन के माध्यम से बाइनरी सिग्नलों की सहायता से उसे भेजा जाता है, तो मोडेम, मोडेम के माध्यम से भेजा जाता है। निम्नलिखित उपकरणों में कौन सा उपकरण तेजी से computer गेम्स को खेलने में प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर है जॉयस्टिक। विंडोज़ सेवन में एसेसरीज में कौन-कौन से ऑप्शंस होते हैं? तो नोटपैड होता है, वर्ड पैड होता है, पेंट होता है, तो इसका आंसर सही होता है उपरोक्त सभी होते हैं। विंडोज़ सेवन में कैलेंडर, वेदर तथा स्लाइड शो ऑप्शन निम्न में से उपस्थित होते हैं। कहाँ उपस्थित होते हैं? डेस्कटॉप, डेस्कटॉप गजट में उपस्थित होते हैं। विंडोज़ सेवन में टास्क बार को स्वतः छिपाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो विंडोज़ सेवन में टास्क बार को छुपाने के लिए प्रयोग किया जाता है auto hide the task bar. आपको ग्राफिक्स बनाने और संपादित करने की अनुमति देता है, जो कि विंडोज़ सेवन के साथ उपलब्ध एक लोकप्रिय कार्यक्रम है। इसका आंसर है पेंट। पेंट के माध्यम से हम लोग कुछ भी, कोई भी ग्राफिक्स बनाते हैं, कोई कार्यक्रम जब हम लोग कर रहे होते हैं तो पेंट के ही माध्यम से उसका डिज़ाइन तैयार करते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम को computer की मेमोरी में लोड करने को क्या कहा जाता है? बूटिंग कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? बूटिंग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> विंडोज़ अपडेट के लिए कौन सा टूल्स उपयोग करते हैं? विंडोज़ अपडेट के लिए टूल्स यूज़ करते हैं Windows update. Question thirty eight question है, एक कंटेनर जैसा है, क्या है कंटेनर जैसा? जिसमें आप फाइल्स को स्टोर कर सकते हैं। तो आपको सभी को पता होगा कि फोल्डर्स जो होते हैं उसमें हम लोग फाइल्स को स्टोर करते हैं। सीपीयू का पूरा नाम क्या है? सी, अभी हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया है कि सीपीयू का पूरा नाम है control processing unit. Control processing unit CPU. पहले अंकी computer में क्या था? पहले अंकी computer में वॉल्व था। निम्नलिखित में से कौन सा डब्ल्यू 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 का सही रूप है? ये अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, ये बहुत ही important क्वेश्चन है, वेरी important क्वेश्चन है। इसका आंसर सही होता है वर्ल्ड वाइड वेब। जब आपने देखा होगा कोई भी साइट लिखते हैं, कोई भी जैसे कोई भी साइट खोलते हैं तो उसके पहले क्या लगाते हैं? डब्ल्यू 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 लगाते हैं।
डब्ल्यू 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 के आविष्कार तथा संस्थापक कौन हैं? इसके संस्थापक हैं Tim Berners Lee. Tim Berners Lee इसके संस्थापक हैं। H T M L, H T M L documents बनाने के लिए निम्न में से किसकी ज़रूरत होती है? तो H T M L documents बनाने के लिए टेक्स्ट एडिटर की ज़रूरत होती है। इसका ऑप्शन हमारा सही होता है टेक्स्ट एडिटर। अगला क्वेश्चन है, computer ट्रांसलेशन प्रोग्राम के बिना सीधे किस भाषा को समझ, समझता है? जो computer ट्रांसलेशन प्रोग्राम के बिना सीधे किस भाषा को के समझता है? ये समझता है, हमारा ऑप्शन सही होता है मशीन लैंग्वेज। एक्सेल में बहुत सी वर्कशीटों को सिलेक्ट करने के लिए सीट टैब को क्लिक करते समय निम्न कुंजी का प्रयोग भी किया जाना चाहिए। किसका प्रयोग किया जाना चाहिए? शिफ्ट का प्रयोग किया जाना चाहिए। आपने देखा होगा हमारे कीबोर्ड में लिखा होता है शिफ्ट, शिफ्ट लिखा होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग है? तो कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग है? ये इसका हमारा ऑप्शन सही होता है फ्लॉपी डिस्क। अगला क्वेश्चन है, पहले से ऑन computer को रीस्टार्ट करने को क्या कहते हैं? जब computer ऑन होता है तो हम फिर से उसको रीस्टार्ट करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? इसको कहते हैं वार्म बूटिंग। इसका हमारा ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी। उस फाइल को क्या कहते हैं जो ईमेल से जुड़ी हुई और ईमेल प्राप्त करने वाले को भेजा जाता है? उस फाइल को क्या कहते हैं? अटैचमेंट कहते हैं। जब हम किसी को कोई ईमेल भेजते हैं और कोई फाइल भेजते हैं, कोई इमेज भेजते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? अटैच कर कर, अटैच करके ही हम किसी एक मेल से दूसरे मेल पे उसे फॉरवर्ड करते हैं। तो इसका ऑप्शन हमारा सही होता है डी। इंटरनेट पर अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट पर सर्वर से सूचना प्राप्त करने के computer के प्रो, प्रोसेस का अर्थ निम्न में से कौन सा है? इसका हमारा ऑप्शन सही होता है डाउनलोडिंग। असेंबली लैंग्वेज क्या है? असेंबली लैंग्वेज क्या है? इसका ऑप्शन हमारा सही होता है low level programming language. Low level programming language हमारा ऑप्शन है इसका। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो इसका हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, एप्पल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, क्योंकि आप लोग सभी जानते हैं कि एप्पल एक कंपनी है जो लैपटॉप और computer, मोबाइल वगैरह बनाती है। तो इनमें से ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा नहीं है? ऑपरेटिंग सिस्टम एप्पल नहीं है, बाकी सभी हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ ही ये 51 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं और ये सभी क्वेश्चन वे सारे क्वेश्चंस हैं जो जो सभी प्रीवियस exam पे पूछे जा चुके हैं और बार बार exam से पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन। तो आप लोग इन्हें रिपीट करके भी देख लीजिएगा, बार बार देख लीजिए लीजिएगा ताकि ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों को याद हो जाएँ। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो, आप लोग चाहते हैं कि फिर से आपके लिए एक मैं एक नया वीडियो लेकर आऊँ, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।